नमस्कार दोस्तों आप शबी का बहुत बहुत श्वागत है दोस्तों केशे हैं आप शबी उमिद करते हैं कि मांकाली के शुरबाशी आप शबी बहुत अच्छा होंगे अपने घर में श्वास्तोंगी दोस्तों आप शुभी को बता दी कि माकाली ने आपको दिया है चार बड़ा शुब संकेत और अब आपके जुवनकाल में इन शुब संकेत के शिरवाशी बहुत ही बड़ी खुशाली आपको प्राप्त होने वाली है जिहां दोसों आप आपको बता दी कि माता काली का अशुम अशुरबाद ही ये चार बड़ा शुब संकेत है जिहां दोसों आप शुवी को बता दी कि अब मा काली के शुरबाशी आप शुमे की जुनकाल में अच्छी जिन्दगी शुरू होने वाली है जी हाँ दोसों, आप भूल जाए अपने पिछले शमी की दुख भरी कहानी, क्यों को दोसों माकाली के श्रिवाशे अब आप शुवे की जुनकाल में खुशों की एक नई दूनिया बनने वाली है, जिनके कारण दोसों आप शुवे की जुनकाल में बहुत भड़े भड़े जमिन खिशक जाएगी, जी हाँ दोसो, एक प्रकार शीक केहीं तो दोसो आँगे शाम से आपसे भी के जुनकाल में बहुती बड़ा अचोम्ड मचने वाला है, जी हाँ दोसो आप शिबी के जोन से जो भी मुस्यूबत थी दोसों भा दूर होने वाली है आपके शामने जो भी परिशानिया खड़ी हो रही थी दोसों वे शामने से अब हटने वाली है क्यों दोसों आप शिबी को बिदा दें कि माता काली काशी मशिरबाद आप शिबी के राशी पर हो जिनके कारण दोसों आप शिविक के कुंडली में चार बड़े शुब्यों का निर्मान होने वाले हैं जिहां दोसों और ये चार बड़े शुब्यों आपको चार बड़े शुब्षंकेत देने वाले हैं जी हां दोसों तो दोसों आज के इस वीडियो में हम आपको वह शंकेत बताने वाले हैं दोसों ध्यान शे आज के इस वीडियो को आप अंत तक देखिएगा जी हां दोसों अगर आप इन बातों को शमझ लेंगे अगर आप इन शंकेत को जान जाएंगे तो दोस्वों माता कालि का वह चमतकार आप शेविके जुनकाल में होगा जिने जानकर आप शेड़ जनने वाले पी रोड़ने लगेंगे कि दोस्वों उनका होस उढ़ जाएगा वो सोच नहीं शक्ते थी कि आपकी जुनकाल में कभी इतनी भी बड़ी खुशी आएगी जी हाँ दोसों आप शिपी को बता दें कि धन से जुड़ी जोबी शमन्दिश आपकी परिशानिया थी दोसों जिने लेकर आप बहुत ज़्यादा परिशान चल रहे थी दोसों वे शिपी परिशानिया खत्म होने वाली है आपके घर्शी आर्थिक तंगी शब शमाप्त हो जाने वाली है जिहां दोसों आए शाम से आप शिपी के जुनकाल में बहुत ही बड़ा चमतकार होगा दोसों आप शिपी को बता दें कि आपने पिछले शिमे अपने जुनकाल में बहुत कुछ शिखा है बहुत कुछ शमजा भी है कि दोसों आपने पिछले शिमे जहां भी दुख जेले हैं जहां भी शमशाओ का शामना क्या हैं दोस्तों उस्यमे में आपके अपने ने जिने आप शब कुछ मानते थे दोस्तों उन्हें अपना अशली रंग भी आपको दिखाया है और केशे धोके दे जाते ही दोस्तों वे शब बातें भी आपको शिखाया है बिल्कुल भी आप खुद को निराश ना समझे दोस्तों आपके जुनकाल में ये शारी खुशकबरी एक शाहत आएंगी, तो दोस्वों वो लोग के आँखें फटी की फटी रह जाएंगी, जी हाँ दोस्वं हम आप शुभी को बता दी कि खुद माकाली अब आपकी रक्षा करने वाली है जी हाँ दोस्वं अब आपके अच्छी जिन्दगी की शुरुआत होने वाली है और दोस्वं आज की इस वीडियो में आप बिल्कुल ही भूल कर भी चार संकेत को नजर अंदा जानकरियां आप शुभी को दोने वाले हैं कि ये अशिर में आपको कौन-कौन शी विष्ट बातों का भी ध्याद अगना होगा कौन-कौन शी कारीयों को लेकर आपको शावधान भी रहना होगा ताकि माकाली का शीमश्रबाद आप शबी को प्राप्त हो उस्श्य पहले दोस्तों जो भी मातारानी के सच्चे भक्त हैं दोस्तों कमेंड बोक्ष में सच्चे मन, सच्चे हिर्दे भावशी जय माकाली जरूर लिखेगा दोस्तों मातारानी काश्य मश्रिबाद आप शभी को प्राप्त होगा किश्मत के बंद दरवाजी खुल जाएंगे मुशुबत के शारे रास्ते बंद हो जाएंगे और जिए उनकाल में उन्नती शुक्षमर्दी आपके घर में वाश करीगी तो दोस्तों जरू लिखेगा और शाल दोस्तों कर आप चैनल पर भी नए हैं तो दोस्तों चैनल को भी शब्ति आप कर लें शाथी बेल आइकन को प्रेश करके और पर्शुलेट कर दें ताकि दोस्तों और शी महत्पू जनकारियां आप तक सबसे पहले पहुँशके तो आई दोस्तों बात करते हैं दोस्तों आप शिवी को बता दे जिनमें कोई दूसरा व्यक्ति होता तो दोस्तों खुद को शमाल नहीं पाता लेकिन दोस्तों पिछले शमे में आपने वहर मुश्कित प्षिती में खुद को शाहत के साथ कार किया है जिहां दोस्तों बिलकुल ही नीरह रहोकर आप अपने कारियों पर डटे रहे हैं चाहे लाख मुश्कित आपके शामने आये हैं लेकिन दोस्तों किशी ने किशी तरह आप उन मुश्कितों से निकल ही गए हैं लेकिन दोस्तों शबसे ज़़ा आपको दुख उश्वक्त हुआ जिश्र में आपने अपनों शे मदद की आश रखी थी और दोसों वही शे में वो लोग आपको धोखा देगे यूँ कहें तो किशी परकार से अपने हांथ छुडा लिए लेकिन दोसों हम आप शे भी को बता दे की माताराने के शिर्बाश ये अब आपको चार बड़े शंकेत मिलने वाले हैं जिहां दोसों लेकिन दोसों हम आप शिभी को बता दे कि अब शे आपको अपने जुनकाल में कुछ बातों का ध्यान भी रखना बहुत ज़्यादा आश्य होंगे जिहां दोसों अगर आप चाहते हैं कि आगे शे कोई भी दुश्मन कोई भी शत्रू आपको परिशान ना करे और नहीं आपको धुका देश के और नहीं आपके कारियों में रुकाव्टें डाल सके तो दोसों कुछ बातों को आश्य ही आप उन्हें कान में रख लीजिए जिहां दोसों शबशे पहले आपको बता दी कि आश्य आपको जो बड़ी खुश्गबरी मिलने वाली है आश् दोस्वों यह दो बातों का ध्यान अब आपको अपने जिवन काल में रखना है शारी दोस्वर के परतिर लगाव आपको कम नहीं करना है दोस्वों दिन पर तरह दिन कई शक्रश्य व्यक्टियों होते हैं कि किशी पर भी आँख मूंत कर भरुशार नहीं करना है और नहीं अपने कारियों को डिंडोर आपको कहीं पर करना है शाधिशा दोस्तों इश्वर के शात रहकर आपको हर कारियों में कारी करना है इश्वर का शमर्थन आपको कारियों में लेना ही है जिया दोस्तों जिस कार का प्रियुक आप उतने मन में उचारण किजीगा दोस्व मातारानी आपके कारियों में हो रही गलतियों से आपको अवगत कराएगा दोस्व दिभी शक्तियों का अच्पर्श आप शबी की जुनकाल में जरूरी होगा प्रण दोस्व सच्चा मन और सच्चे हिर्देशी पहले खुशी होगी आपके केरियर के छेत्र को लेकर जी हाँ दोस्व जो जादा पिछले कैश्य में शे केरियर के छेत्र को लेकर बहुत ज्यादा परिशान चर रही थी दोस्व जिनका भी नोकरी नहीं है या फिर जिनका भी नोकरी छूट गया है दोस्व वैपार्श मन में जो भी विप्रतगरा है जो भी आपके शांत मन को बहुत ज़्यादा प्रेडिर करते हैं दोस्तों वे शांत होने वाले हैं और अब आपको नोकरी की शंभावनाएं बनने वाली हैं जिनके कारण दोस्तों आने वाले शांत में आपको नोकरी की प्राप्ति होगी और दोस दोस्तों यहां गलती आप भूल कर भी ना करें कि दोस्तों यहां मातारानी का शंकेत होगा जो कि दोस्तों आप शिविक के जिवनकाल में आने वाले हैं दोस्तों आई शाम से आपको जो भी कारे शमंदिक कुछ ऐसे शंकेत मिलें जिनमें आपको लगे कि यहां कारे हमाली श शावित होने वाले हैं तो दोस्तों इन बातों का आप ध्यान रखें और दोसरा जो शंकेत है वो आपके लव लाइफ के लिए है जी है दोस्तों आप शिभी को बता दें कि अब आपके लव लाइफ में जो भी परिशानियां चल रही थी जो भी चिंताएं आपको अपने शाथ कर रहे हैं दोस्तों उनमें अब आपको बदलाव करना ही होगा जी हां दोस्तों अगर आपको अगला व्यक्ति कुछ इशा कह दे जिनसे आपका मन बहुत यहादा दुखी हो तो दोस्तों वैश्य में आपको दुखी नहीं रहना है कि दोस्तों इशाकार हमेशा उन्हें बहुती गुष्चे और बहुती चिर्चराशा बना देता है तो दोसों अगर आपके शाती आपसे गुष्चे से भी बात करें तो दोसों वैश में आपको जवाप नहीं देना है पस दोसों आपको शांत रहकर शमय का इंतजार करना है तो दोसों आने वाले शमय में आने वाले प्रिस्तिती में आपको शुधार देखने को मिलेगा शादी शाद दोस्वों आपको वदा दें कि जो भी आपकी परिश्यानियां लव रिलिस्टिप को लेकर चल रही थी दोस्वों वह शुब होने वाली है और गरहों की स्थिती में बहुती बड़ा परिवर्टन होगा जिनके कारण दोस्वों आपकी पारिवरिक जोन में बहुत याच्छा बदलाव आने वाले है शादी दोस्तों तिसरा जो कारे है दिसरा जो शंके थे आप शवी के जुनकाल में श्वास्त को लेकर है जिहां दोस्तों आप शवी को बता दें कि पिछले कईश में से आपके जुनकाल में पेट को लोकर शमयशाय चल रही है जिन से आपको लगे कि यह कार बिना दवाई शियब ठीक ही नहीं होगा तो दोस्तों यह में आपको डॉक्टर के पास तुरंती जाना चाहिए और डॉक्टर की शलाह आपको लेना चाहिए शादिश्रा दोस्तों हम आप शिबी को बता दें कि इनके लिए आपको कुछ महत्पुन उपाय भी करना चाहिए जैसे कि दोस्तों शनीवार और मंगलवार के दिन आपको हर्मान मंद्री में जाकर हनुमान जी को लालिटी का लगाना चाहिए दोस्तों इन शे बहुत शारे शंकट टल जाते हैं जो भी श्वास्वमिजी प्रिशानिया होती है दोस्तों भादूर होते हैं और महाबली हनुमान जी उनके जुनकाल में हमेशा किरपरदिश्टी भर्षाते ही तो दोस्तों इश्वर के भी शात आपको कायर करना है शाती डॉक्टर के भी आपको शला लेना है और दोस्तों चोथा शंकित है वह है कि दोस्तों अगर आपके कोई शावेक्ति आपके पास आई जो आपको लाब के कुछ शे लाल लेते जो कि आपके शोच से बड़े हो लेकिन दोस्तों याशे में आपको शमलना है ठहरना है कि दोस्तों कोई भी एशेकार किश्य के बहकावे में आकर मत केजिएगा जो कि दोस्तों आपके आने वाले शमय के लिए हाने शावित हो जी हाँ दोस्व तो दोस्व इन बातों को अब आपको ध्यां रखना है कि दोस्व माकाली का अंच आपके राश्के लोग होते हैं जी हाँ दोस्व अगर आप लालस में आकर को एशे गलती कर देंगे जो कि दोस्व आपके आत्म समान को ठेस पहुंचा दिये तो दोस्व बूल कर भी आप इह गलती मत किजिएगा तो आगे इस वीडियो में और भी महत्पुन जार करें आप शिबी के लिए बताने वाले हैं तो दोस्तों आगे भी वीडियो ध्यांश दिखिएगा दोस्तों आप शिबी को बता दी कि अब आपको परिवार में कुछ खास और जुनिकाल में आ सकता है जोकि दोस्तों आपको धन दे या कुछ ऐसे कारी करने को कहें जोकि दोस्तों आप शिबी की जुनिकाल के लिए बहुत अना उश्यक है तो दोस्तों उनकार यों को आपने हाथ में बिल्कुल भी ना लें τον शादि दोस्टों, हम आप शिवि को बता दें कि कुछ ऐसे कार्य कुछ ऐसे एक चास, जो आपके पिछले शमय से बहुत ज़्यादा अधूरी पड़ी थी, दोस्टों, वहाँ कार्य अब आपका बनने वाले हैं, और दोस्टों, कार्यों में किया गया आपका पर्याश अब शफल होने वाला है कि दोस्तों आप शिवी को बता दें कि माताराणी का शिवी मशिरवाद आप शिवी के जिवनकाल में अब रहने वाली है शादी शाद दोस्तों आप शिवी को बता दें कि अब मांकाली के शिरवाद आपकी जिवनकाल में कुछ इसे चमतकार होंगे कि दो एक शाथ आपको चार बड़ी कुशकार मिलेंगी चिनके कार्ण दोस्तों आप शुआ की जुनकाल में खुश्याई कुशंहस्या रहने वाली हैं। दोसुं, आप शिवि को बता दें कि अब आपको चिंता में रहने के आविशक्ता नहीं है, जी हां दोसुं, क्योंकि मांकाली का शिम शिवाद आप शबी के शाथ है, तो दोसुं, कारी में आप शांदार परदिशन करेंगे, जिसे लोग आपकी शोहर ना करने वाले हैं, बॉकरी प्राप्ति के योग बने वाले हैं। शादी दोसों जो भी लोग पहले शी नोख़ी कर रहे हैं। दोस्तों उनको अपने कारियों में पडर्डॉन्दी मिल सकती है, बोश का सपोर्ट मिल सकता है। जिनके कारण दोसों आपको बहुत ज़्यादा खुशे की भी अनुगोती होने वाली है। जिहां दोसों, हम आप शिवी को बिता दे कि यश्मी आपकी कुंडली में जो शुबियों का दिर्मान है या दर्शार रही है। जिनके कारण दोसों, आप शिवी का जीवन अचानक शिवी बदल सकता है। शादित साथ दोसों, हम आप शिवी को बताना चाहेंगे कि लाप के मोके तो आपकी जुनकाल में बढ़ेंगे। शादित साथ दोसों, कुछ ऐसे भी घटनाएं, कुछ ऐसे भी महतपुन लाप के रास्ते खुल जाएंगे जिनकी दोसों आपने कभी कलपना भी नहीं किये थी। जी हाँ दोसों, प्रेम शमदों के लिए शमय आपके लिए बहुत ही महतपुन है, प्रेम शमद में आपको कोई शुब समचाश होने को मिल सकता है, आपके लव पार्टनर में जो भी जगड़ी जो भी विवाद चल रही तो दोसों वो शमाप्त होने वाले हैं और आपको अच्छे लव पार्टनर से मुलाकात हो शकते हैं, जी हाँ दोसों, आप शिप को बता दें कि अब आपकी जो भी विजना है, लव रिलेसंशिप को लेकर, अपने पारिव जियोन को लेकर, दोसों वो विजनाई शिपल होंगी, पर दोसों ध्यान रखेंगी कि आने वाले अब आपको अपने जुनकाल में कुछ बातों के ध्यान रखना है, अन्यता दोस्तों आपके लव रिलेसंशिप में फिरसे दरारें आज शकती है, शाति-शात दोस्तों हम आप शिपल को बता दें कि श्वास्त के लिए जो समय होगा, बहुत ती मैयत्कों समय होगा, दोस् आपने खाने को लेकर यसमें बिल्कुल ही सचित रहना होगा जिया दोस्तों ज्यादा जंग फूट का आपको श्यवन नहीं करना है इससे दोस्तों आपके शिर्दर्द ठकान और कमजूरी की आप महसूर कर सकते हैं लेकिन दोस्तों अगर आप इन बातों के दिया रखेंगे अपने जुनकाल में वयाम और दोस्तों मेडिटेशन को शामिल करेंगे तो दोस्तों ये शिवी शमयश्याएं जल्दी खत्म हो जाएंगी और दोस्तों आपका जीवन बिल्कुली महत्पुन और लाबदायग शाविद होगा तो दोस्तों उम्मीद करतें कि आज को यह है वीडियो आप शभी को बहुत ही पशंद आया है तो दोस्तों वीडियो को लाइक जरुर कीजेगा शालिए दोस्तों चैनल पर नए है तो दोस्तों चैनल को भी सुब्सक्काइब कीजेगा धन्यवाद आप शभी का दिन शुब रहे